अगर आप सभी अपना इंस्टाग्राम अप्लिकेशन ओपिन करो और फिर यहाँ पे जब आप अपने प्रोफाइल पे आओ और अब यहाँ पे आप तीन लाइन पे क्लिक करो तो आपको एक नया ओप्सन देखने को मिलेगा तो यह है क्या और इस पे जब आप क्लिक करोगे तो यह रुक जाएगा और फिर इस पे क्लिक करेंगे तो आपको यह पलट जाएगा तो यहाँ पे यह कह रहा है कि तूडे और यहाँ पे थ्रेट का आइकन है और दूसरा टाइन बता रहा है और तीसरा यहाँ पे आपका यूजर नेम बता रहा है और यहाँ पे आपका ए है क्या और इससे होता क्या है दोस्तों आप सभी जानते हो कि Google Play Store पे एक application है Twitter जी हाँ दोस्तों यह देखिए यहाँ पे आपको एक application मिलेगा Twitter तो यह जो Twitter application है यह अकेला था इसके जैसा competitor कोई था ही नहीं इसको टक्कर देने वाला कोई था ही नहीं तो same feature यहाँ पे आपको Thread app के अंदर देखने को मिल जाएगा यानि कि अब Twitter को direct compete करने वाला एक नया application Thread आ चुका है तो अब आप सभी इस वीडियो के माधियम से समझ चुके होंगे कि आप सभी जब अपना Instagram application open करो और फिर यहाँ पे आप तीन लाइन पे क्लिक करो तो यहाँ पे आपको एक नया option देखने को मिलता होगा वो होगा Thread का तो यह है क्या यह आपका एक Twitter ही है जो की अलग नाम से आया है जैसे कि Twitter अभी Elon Musk का हो चुका है और Thread Mark Zuckerberg का हो चुका है तो यहाँ पे आपको Instagram की ID से ही login करने का option मिल जाता है Thread app के अंदर इसके लिए आपको separate ID बनाने के जरूरत नही डारेक्ट आप Instagram के ID से ही login कर सकते हो अब आपका एक सवाल होगा कि क्या हमारा जो भी follower Instagram के अंदर है सेम follower मेरा Thread app के अंदर भी सो करेगा जी नहीं वहाँ पे आप अलग follower इकठा कर सकते हो वहाँ पे आप अलग following कर सकते हो लेकिन आपका Instagram का जो भी profile होगा वो आप वहाँ पे ला सकते हो जो भी आपका handle होगा वहाँ पे ला सकते हो तो यह चीज आप वहाँ पे कर सकते हो बाकि आपका follower अलग-अलग होगा उमीद करते हैं कि आप सभी समझ चुके होंगे कि Thread app क्या है तो Instagram का ये नया application है और इसमें भी आप Twitter की तरह ही इस्तेमाल कर सकते हो यानि चीज आप डारेक्ट Google Play Store से भी जाकर कर सकते हो या फिर मैंने लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ वहाँ से जाकर भी आप इसे डाउनलोड कर सकते हो